लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। Welcome back to your channel dear student. कल से आपका एग्ज़ाम शुरू हो रहा है, तो यहाँ पर इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आपको एग्ज़ाम में किन किन बातों का ध्यान देना होगा। ठीक है, तीन चार मुख्य बातें हैं जिनको हम बताएंगे, आप लास्ट तक बने रहिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये वीडियो होने वाला है। देखिए, हमें आप पर पूरा भरोसा है कि आप इस बार ये एग्ज़ाम क्वालिफाई करेंगे, क्योंकि बहुत लंबे समय से आप तैयारी करते हुए आ रहे हैं और आपने मैक्सिमम प्रैक्टिस सेट्स जो भी आपको मिला आप सॉल्व करते गए। साथ ही साथ जो भी हमने आपको मटेरियल दिया, जो भी मैंने आपको पढ़ाया, आप सभी चीज़ें पढ़ते गए। बेहद अच्छी तरीके से आपने तैयारी की और आपका कॉन्फिडेंस भी बढ़िया है। जिस प्रकार से मैं प्रैक्टिस सेट्स इस समय सॉल्व करवा रहा हूँ, तो वहाँ पर अगर मैं 16 क्वेश्चन इंग्लिश का देता हूँ तो मैक्सिमम बच्चे 13, 14, 12 तक करते हैं। बीच में मैंने हम एक चीज़ भी शुरू किया था जिसमें मैं आप लोगों का मॉक टेस्ट लेता था, आप लोग अपने आंसर Instagram पे भेजते थे, वहाँ से मैं आप लोग का एक लिस्ट तैयार करता था जिसके माध्यम से आपके अंदर कंपटीशन जगा, तो आपने थोड़ा सा उसमें और अपना इम्प्रूवमेंट किया। साथ ही साथ मैं सब एक चीज़ का अलग-अलग से प्लेलिस्ट बनाकर मैंने रखा हुआ है और साथ ही साथ मैं आपको one word substitution, idiom phrase, मतलब इंग्लिश के जितनी भी चीज़ें वो भी देते गए। साथ ही साथ अपने सेकेंड चैनल पे आपको मैक्सिमम चीज़ें जो रागा के लिए होती है, जीके और करंट अफेयर से मैंने सभी चीज़ें करा रखी है। तो अपने तरफ से मैंने आपको जितना बन सका उतना किया और आप लोगों ने बिल्कुल उस चीज़ का लाभ उठाया और उस चीज़ को सीखा, समझा। अब कल आपका एग्ज़ाम है, तो जिन कैंडिडेट्स का एग्ज़ाम कल है वो ध्यान से इस बात को सुने कि आपको क्या-क्या करना है, और जिनका आने वाला एग्ज़ाम है वो भी समझ लें इस बात को। देखिए, पहली बात तो ये कि जिनका एग्ज़ाम कल है, अगर वो फर्स्ट शिफ्ट में एग्ज़ाम है तो वो एक काम करेंगे कि एग्ज़ाम बाहर, एग्ज़ाम हॉल से निकलने के बाद अपने जो क्वेश्चंस हैं, जो क्वेश्चन उनके एग्ज़ाम में पूछे जाएंगे, वो आप Instagram पे सेंड कर देंगे, तो उसका रिव्यू हम आपको पहुंचा देंगे कि आपने सही किया है या कि फिर गलत किया है। और जो भी आपके भाई बंधु एग्ज़ाम देने वाले होंगे उनको भी पता चलेगा कि किस प्रकार से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो जिनका एग्ज़ाम कल नहीं है वो ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन करके रखेंगे, क्योंकि अगर आप नोटिफिकेशन बेल ऑन रखेंगे तो जैसे ही हम एग्ज़ाम बीतेगा और बच्चों का यहाँ पर मैसेज आएगा Instagram पे, तो वैसे ही पेपर को सॉल्व करके हम वहाँ पे अपलोड करेंगे, ताकि आपको पता चले, जो बच्चे एग्ज़ाम दे के आएंगे उनको पता चल जाएगा कि हमने सही किया है या गलत किया है, और बाकी लोगों को भी पता चलेगा। तो Instagram पे आपको the Sudheer Pandey search करना पड़ेगा या कि फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। ये तो एक रहा इन्फॉर्मेशन, लेकिन अभी ध्यान से सुनिएगा जो मैं आगे बोलने जा रहा हूँ। अब एग्ज़ाम में आपको करना क्या है, पहले तो आप आराम से एग्ज़ाम सेंटर पे समय से कम से कम एक आध घंटे पहले चले जाइएगा, ठीक है। जैसे आपका दूर होगा तो आप कोशिश करेंगे कि पहले चले जाएं, जिस जो आपको लग रहा होगा समय कि मुझे इस टाइम पर जाना चाहिए, उस टाइम से एक घंटे पहले ही आप जाने की कोशिश कीजिएगा। मेरी बात मानिएगा, बहुत से ऐसे बच्चे होते हैं, हर साल ऐसे बच्चे मिलते हैं जिनका एग्ज़ाम छूट जाता है ट्रैफिक की वजह से, और आजकल कोरोना की वजह से ज़्यादा साधन नहीं चल रहे हैं, व्हीकल्स ज़्यादा नहीं चल रहे हैं, तो आप ये सब रिस्क मत लीजिएगा, एग्ज़ाम सेंटर पे पहले पहुंचने की कोशिश कीजिएगा। एक बात। दूसरी बात ये, एग्ज़ाम में जैसे ही आप जाएंगे गेट पे, वहाँ पे सभी डॉक्यूमेंट्स वगैरह आपके चेक होंगे, सभी आधार कार्ड्स वगैरह ले लीजिएगा, आधार कार्ड भी बहुत इंपॉर्टेंट है, साथ ही साथ एडमिट कार्ड ले लीजिएगा अपना, ठीक है। तो दूसरी चीज़ ये कि वहाँ पर आपको बिल्कुल आराम से रहना है, मतलब कि किसी भी बच्चे से झगड़ा झंझट नहीं, कोई ट्रैफिक में जाते समय कोई लफड़ा नहीं, माइंड को बिल्कुल फोकस रखना है, कूल रखना है, डरना बिल्कुल नहीं है। मैंने शुरुआत में ही बोला कि लहरों से डर कर नौका पार नहीं होती, बहुत ही फेमस ये कविता है। तो आपको बिल्कुल डरना नहीं है, रिलैक्स होना है। मान लीजिए आप, आप सभी के डॉक्यूमेंट्स वगैरह चेक हो गए, आप सेंटर में घुसा दिए जाएंगे अंदर। अंदर आपको एक सीट पे बैठना होगा, आपके सामने कंप्यूटर रहेगा, कंप्यूटर रहेगा और कंप्यूटर में नीचे देखिए जब उसका सब तार वार रहता है, सिस्टम रहता है, वहाँ पे आपको सावधानी से बैठना है, पैर वैर से इधर उधर मार के अपना तार और मत हिला दीजिएगा जो उसके वायर वगैरह होते हैं, क्योंकि जब कंप्यूटर ख़राब हो जाता है तो फिर उसमें आके फिर बनाना इधर उधर करना, तो वो आपका टाइम फालतू जाता है। तो वहाँ पर बिल्कुल रिलैक्स होके बैठना है और ये नहीं सो, सोचना यार कि मैं बॉर्डर पे जा रहा हूँ लड़ाई करने, बिल्कुल कूल, जैसे आप प्रैक्टिस सेट घर पे सॉल्व करते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही रहना है, बिंदास, वो एटीट्यूड अपने अंदर रखना है, ठीक है। वहाँ और एक चीज़ ध्यान दीजिए, जब आप वहाँ पे बैठेंगे तो सीधे बैठना है, ऐसे लटक के नहीं बैठना है। आप एयरफोर्स की जॉब में जा रहे हैं, एयरफोर्स में जा रहे हैं भाई साहब, आपको एकदम स्टैंड रहना है। स्टैंड में अब एकदम जो आपका जो बैकबोन है, जिसको रीढ़ की हड्डी बोलते हैं, उसको एकदम सीधे रखना है, जैसे जैसे योगा किया जाता है उस मुद्रा में आपको सीधे बैठना है। सीधे बैठने से देखिए क्या लाभ होता है, मैं ये तीसरी चीज़ आपको बता रहा हूँ। सीधे बैठने से ये लाभ होता है कि जो आपका जो माइंड है ना, वो जो बैकबोन है उसके ऊपर फिट किया हुआ है, तो जब वो सीधे रहता है ना तो वहाँ से आपका दिमाग बहुत अच्छी तरीके से काम करता है और आपको नींद और उबासी जैसी चीज़ें नहीं आती हैं। ये चीज़ आपको ध्यान देना है। उसके बाद जैसे ही आपका पेपर शुरू होगा, ये फोर्थ नंबर आप समझिएगा, जैसे ही आपका पेपर शुरू होगा तो आपको उसका टाइमिंग शुरू करने से पहले एक गहरी सांस लेनी है। गहरी सांस लेकर के एकदम से रिलैक्स हो जाना है और फोकस्ड रहना है और ख़ुद में ये कॉन्फिडेंस लाना है कि भाई साहब मैं कर सकता हूँ। अरे यार मैंने प्रैक्टिस सेट सॉल्व कर रखा है, जिस प्रकार से मैं प्रैक्टिस सेट्स में 80 परसेंट, पचासी परसेंट, नब्बे परसेंट रिजल्ट लाया करता था, वही चीज़ तो है। देखिए वीडियो लंबा हो रहा है लेकिन आप ध्यानपूर्वक समझ लीजिए, मैं पूरे दिल से आज बोल रहा हूँ, ठीक है। आपको गहरी सांस लेने पूरा फोकस्ड रहना है। एक चीज़, ये पांचवी चीज़ आप समझिएगा यहाँ पर कि आपको अब देखिए एग्ज़ाम कैसे देना है, आते हैं मुद्दे पर। ये तो रहा आपका फिजिकली क्या होता है। अब मान लीजिए कि आपका पहले जो है कि एग्ज़ाम में इंग्लिश का पेपर खुल गया। इंग्लिश में आपको मैंने पहले ही बता रखा है कि आपको पहले क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, बाद में पैसेज सॉल्व करने हैं। ये कुछ मेरा तरीका है। और ऑप्शन को एलिमिनेट करने वाला जो नियम होता है, मतलब कि चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसको भी थोड़ा सा समझ लीजिएगा, ठीक है। ये चार ऑप्शन आपको हैं, तो ये जो चारों ऑप्शन है ये 25-25 परसेंट हक रखते हैं कि भाई साहब मैं सही हो सकता हूँ, मैं सही हो जाऊँगा, मैं सही होऊंगा, यानी सबका 25% हक है। अगर आपने मान लीजिए इसमें से दो ऑप्शन एलिमिनेट कर दिए तो अब आपके चांसेस 50-50 हैं कि या तो ये सही होगा या तो ये सही होगा, समझिएगा। तो दोनों में से इस प्रकार से आप एलिमिनेट करके करिएगा। एक चीज़। दूसरी चीज़ ये कि अगर इंग्लिश में आपके मान लीजिए कि आपको सिर्फ, ऐसा होगा नहीं लेकिन मान ले रहे हैं, आपका अगर सिर्फ 9 क्वेश्चन या 10 क्वेश्चन ही सही हुआ, तब आप अगले क्वेश्चन में किसी में जो तुक्का बोलते हैं वो तुक्का करके आप चांस ले सकते हैं। लेकिन अगर आपके क्वेश्चन 15 या 16 तक सही सही हो गए, ठीक है, तो आप कम से कम रिस्क लीजिएगा। अगर आपका 17 या 18, अगर 17 या 18 आपके क्वेश्चन सही हो गए आपके हिसाब से, तब चांस मत लीजिएगा, क्योंकि माइनस मार्किंग है तो तुक्का तब मत मारिएगा। लेकिन जब ग्राफ आपका 10 से नीचे रहेगा तब आप तुक्का ले सकते हैं, क्योंकि वैसे भी सिलेक्शन नहीं होने वाला है 10 के नीचे अगर आप रहेंगे तो, ठीक है। 10 के नीचे रहेंगे तो आप तुक्का ज़्यादातर मार सकते हैं, क्योंकि नीचे रहेंगे तो वैसे भी चांस होना नहीं है, तो आप रिस्क ले सकते हैं। लेकिन आपका अगर आपको 17-18 आपके क्वेश्चन वहाँ पर लगा कि नहीं यार ये तो कॉन्फिडेंस है, ये तो आ ही रहा है, तो आप उसको क्लिक करके फिर ज़्यादा रिस्क मत लीजिएगा, ठीक है।
ये सारी बातें आपको एग्ज़ाम के दौरान पूरा अच्छी तरीके से आपको ये माइंड में रखना है और अपने अंदर विश्वास रखना है कि मैं कर सकता हूँ, ठीक है। और अगर आपने अभी तक मेरे सेकंड चैनल से नहीं जुड़ा है तो अभी आप जुड़ सकते हैं। आप यूट्यूब पे सर्च करेंगे Sudheer Pandey व्लॉग्स, यही स्पेलिंग है, तो ये, ये चैनल ओपन होगा, उसको सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन रखिएगा, क्योंकि यहाँ पर भी रहेगा कि मॉक टेस्ट हो रहे हैं। अभी जिन कैंडिडेट्स का एग्ज़ाम मतलब कल के बाद है या कल दोपहर शाम के शिफ्ट में होगा, तो उनके लिए भी अभी इस पे क्या है कि ये मॉक टेस्ट चलता रहेगा। अभी कुछ देर में इस पे मॉक टेस्ट आने वाला है, फिर मॉर्निंग में आएगा। मतलब कि जब तक आपका एग्ज़ाम नहीं हो, हो जाता तब तक चीज़ें इसी प्रकार से कंटिन्यू रहेगी। और सबसे जो बेहद इंपॉर्टेंट चीज़ है आप सभी के लिए वो है एग्ज़ाम का रिव्यू। और एग्ज़ाम का रिव्यू यहाँ पर सबसे पहले देने की पूरी कोशिश की जाएगी और इसमें आपको हेल्प करनी होगी मेरी। आपको हेल्प ये करना होगा कि आप Instagram पे क्वेश्चंस हमें सेंड कर दीजिएगा, हम उसका एक्सप्लेनेशन आपको बता देंगे। तो डियर स्टूडेंट, अब वक्त आ चुका है आपसे विदा लेने के लिए। देखिए, आप ना, आप और मेरा रिश्ता बिल्कुल भाई की तरह है, ठीक है। चूँकि इतने दिनों से पढ़ाते पढ़ाते बहुत से ऐसे बच्चे हैं जिनका मैं नाम एकदम ऐसे याद हो गया है ना, जैसे कोई घर में कोई सदस्य हो। तो ऐसे बहुत लोग हैं, बहुत दिल से लगाव हो गया है उन लोगों से। तो मेरी भगवान से प्रार्थना यही है कि आप सभी इस बार सेलेक्ट हों, आप सभी के रिजल्ट पॉजिटिव आए, मेन मौके पर आपका दिमाग अच्छी तरीके से काम आए और आप अच्छे तरीके से अपने एग्ज़ाम को आप देख पाएँ, उसको कर पाएँ, ताकि आपका रिज़ल्ट बेहतरीन हो, ठीक है। रिज़ल्ट बेहतरीन होगा, उसके बाद दुनिया बदल जाएगी, आपके लाइफ का जो असली मोड़ है वो आपकी लाइफ अच्छे मोड़ पर चली जाएगी और वहाँ से आपके जीवन की नई शुरुआत होगी। तो बिल्कुल नहीं रिलैक्स नहीं, मतलब आपको टेंशन नहीं लेना है, बिल्कुल रिलैक्स रहिएगा। और मैं कर सकता हूँ, बहुत ही आसान है, यही फंडा माइंड में रखना है, बहुत ही आसान है। गहरी सांस लेते हुए बिंदास, क्या पढ़ा क्या नहीं पढ़ा, क्या छूटा क्या टूटा, ये सब बिल्कुल ध्यान नहीं देना यार, आप कर सकते हो, मुझे पूरा भरोसा है आप पर, ठीक है। तो हाउस द जोश, यस हाउस द जोश, कमेंट बॉक्स में आप बताइएगा, yes sir, hi sir, okay. तो चलिए मिलते हैं फिर एग्ज़ाम रिव्यू में आपसे मिलेंगे, और बीच में हो सकता है कि आपको कोई ना कोई वीडियो, कोई ना कोई मटेरियल आपको मिलता रहेगा, लेकिन ये एक छोटा सा फ्यूल, एक छोटा सा फ्यूल, एक धक्का पीछे से मैंने आपको लगाया मोटिवेशन करके, ताकि आप आगे बढ़ सके। और मेरा मोटिवेशन कोई वो शायरी वायरी वाला नहीं होता है, मेरा वो होता है कि मैं व्यक्तिगत बात करता हूँ और फैक्ट पे बात करता हूँ, ईजिली आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। वो तो है नहीं कि कोई शायरी वायरी बोल के करें, लेकिन आप बस यही समझिए कि आप कर सकते हैं। देखिए हनुमान जी जो थे ना, हनुमान जी समझ रहे हैं ना, हनुमान जी के अंदर बहुत शक्तियाँ थी, वो समुद्र को लांघ सकते थे, लेकिन उनके, उनको पता नहीं था। तो जामवंत जी ने और उनके जो सभी दोस्त मित्र हैं उन लोगों ने उनको बताया कि बाली समय रवि भक्ष लियो तब तीनों लोक भयो अधियारो। यानी कि जब आप बचपन में रवि यानी सूर्य को खा लिए थे, तीनों लोग अंधेरा हो गया, तो भाई साहब अब तो बड़े हो गए, आप तो बहुत कुछ कर सकते हैं। तो कुछ वैसा ही आपके साथ है। आपने अब तक बहुत से एग्जाम्स क्वालिफाई किए हैं यार, टेंथ प्लस टू आपने क्वालिफाई किया। और सबसे ज़्यादा पता है क्या होता है, यूपी यूपी बोर्ड के बच्चों के लिए या बिहार बोर्ड के बच्चों के लिए या जो अभी अदर स्टेट के बच्चे होते हैं, स्टेट बोर्ड के अपने हैं, वो क्या है ना, उनके लिए जो सबसे कठिन एग्ज़ाम होता है उनके लाइफ का वो होता है टेंथ, यानी कि दसवीं, क्योंकि लाइफ में पहली बार वो बोर्ड के एग्ज़ाम में बैठते हैं और बहुत कठिन होता है। अरे आप उसको पास करके आ रहे हैं भाई साहब। अगर ध्यान से देखा जाए तो वही सब चीज़ें यहाँ भी पूछी जाती हैं, कुछ भी अलग से नहीं पूछा जाता है। अलग से आपको बस एक रीजनिंग का शब्द सुनने को मिलता है, तो वही रीजनिंग मतलब तर्क शक्ति। आप तो ऑलरेडी पूरा ब्रिलियंट हैं, एक्सीलेंट हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा, बिल्कुल आप कर लेंगे। Yes you can, you will. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।